व्हाट्सअप गाइस, जोनी सर, और आज के इस वीडियो में बात करने वाले बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे कि WIPRO में अगर आपके साढ़े तीन लाख पे पैकेज पे अगर आपकी सिलेक्शन हो चुकी है तो आप उसको सात लाख कैसे करवा सकते हो, कौन सा प्रोफाइल है जो सात लाख के पैकेज के लिए अप्लाई किया जाता है और किस प्रोफाइल को सात लाख का पैकेज WIPRO में मिलता है, ठीक है, उसके लिए क्या क्या पढ़ना पड़ता है और कितना कठिन होता है वो सात लाख के पैकेज को ग्रैब करना एज ए फ्रेशर, वो भी WIPRO में। तो जिस प्रोफाइल की मैं बात करने वाला हूँ वो है टर्बो, और wipro turbo hiring process के बारे में यहाँ पर मैं मेनली बात करने वाला हूँ और अपना एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ कि कैसे मेरी सिलेक्शन हो गई थी। सब कुछ पूरा डिटेल्ड वीडियो है, तो प्लीज़ इस वीडियो को एक भी पार्ट मिस कर मत करना। अगर एक भी पार्ट आप मिस कर दोगे तो फिर काफ़ी सारी चीज़ें आप मिस कर दोगे। सबसे पहले क्या बताऊंगा कि wipro turbo hiring process क्या होती है, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मेरी अपनी selection process बताऊंगा, और मेरे दोस्त की जिसकी आ, पहले प्रोजेक्ट इंजीनियर में हुई थी साढ़े तीन लाख पे, उसकी टर्बो में कैसे ट्रांसफर हो गई प्रोफाइल और उसको सात लाख का पैकेज कैसे मिला। तो मूव करते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर फिलहाल के लिए और देखते हैं कि क्या कुछ आपको आपके लिए फ़ायदेमंद यहाँ पर मिलता है। सबसे पहले हम देखते हैं wipro turbo hiring process को हम देखने वाले हैं, ठीक है। और इसमें ये सारी प्रोफाइल्स, लेकिन मेनली मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पर डिजिटल, जिसको हम टर्बो कहते हैं, ठीक है। अब ये फर्स्ट राउंड जो पार्ट वन है, इसमें सिक्सटी क्वेश्चन सेवेंटी मिनट्स के लिए, जो कल वाले वीडियो में मैंने बताया था कि सबके लिए ये होता है, ठीक है, सत्तर मिनट में साठ क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें बीस क्वेश्चन जो होते हैं वो टेक्निकल के होते हैं, सी, सी प्लस प्लस और जावा किसी में भी आप दे सकते हैं। All outputs program and basic question, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपको एक सूडो कोड दिया जाएगा, उसका आउटपुट पूछा जाएगा, एक तरीका हो सकता है, या आपको एक प्रोग्राम का पार्ट दिया जाएगा, उसका आउटपुट पूछा जाएगा, कौन सा फंक्शन कॉल होना है, ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। मेनली डीएसए भी छोटा सा पार्ट इसमें डाल दिया जाता है, मेमोरी एलोकेशन का छोटा सा पार्ट इसमें डाल दिया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, मतलब अगर आप सी, सी प्लस प्लस से नहीं भी हैं तब भी आपको पॉइंटर्स वगैरह के बारे में बताना पड़ेगा, मेमोरी एलोकेशन कैसे होते हैं सब कुछ पूरा डिटेल में आपको बताना पड़ेगा। अब ये बीस जो लॉजिकल होता है ये थोड़ा सा आपका मैथमेटिक्स होता है। India Biks practice and would be enough, right. India Biks practice ये क्या है, ये वेबसाइट का नाम है, ठीक है। तो इंडिया बिक्स से आप कर लोगे तो ये मोर देन इनफ हो जाएगा, ठीक है। तो इंडिया बिक्स पे आप जाओ, अपना लॉगिन करो और ये लॉजिकल क्वेश्चन वहाँ पे बनाना शुरू कर दो। अगर वो आप बना लेते हो तो आपकी सिलेक्शन पक्की हो जाएगी, मतलब बीस जो लॉजिकल मतलब बीस में बीस आप बना लोगे, ठीक है। ये जो बीस वर्बल है जिसमें reading comprehension, passage and synonyms, syllogisms, antonyms, sentence correction and error finding, ये सारी जो चीज़ें हैं ये आप, मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ आर के सिन्हा की बुक, लेकिन अगर आपके पास आर के सिन्हा की बुक नहीं है तो रेन मार्टिन की थोड़ी थोड़ी पढ़ लीजिए, ठीक है। थोड़ा सा मोटा होता है इसलिए मैं प्रेफर नहीं करता, तो पतली सी कोई भी बुक और या तो कोई भी वेबसाइट आप प्रेफर कर सकते हो, कोई भी यूट्यूब चैनल आप प्रेफर कर सकते हो इसके लिए। और मुझे सबसे बढ़िया आर के सिन्हा की बुक लगती है इसके लिए, ठीक है। Sectional cut off will be consider, तो इसमें क्या होता है कि आपका सेक्शनल कट ऑफ मतलब हर एक सेक्शन में अलग अलग कट ऑफ होते हैं, तो वो कंसीडर आपको किया जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि साठ क्वेश्चन ऐसा नहीं कि साठ में आपको कट ऑफ देखना है, हर सेक्शन का अलग अलग कट ऑफ होता है, ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है, ठीक है।
Part two coding round. Coding round यार काफ़ी ईजी होता है, मतलब WIPRO का coding round I mostly prefer कि आप आसानी से कर लोगे, ठीक है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि आप हैकर रैंक पे जाओ, अलग अलग वेबसाइट पे जाकर डी एस ए वगैरह करो, बिल्कुल नहीं। आपको प्रोग्रामिंग की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए और बेसिक बेसिक चीज़ें आनी चाहिए, जैसे जैसे sum of odd factors, perfect squares, number of possible triangles in on the given range, ठीक है, ये सारी चीज़ें भी आनी चाहिए, ठीक है। अब number of possible triangles in the given range का क्या मतलब है, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप जाकर सर्च कर लेना, बहुत ईजी क्वेश्चन है, ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। ये परफेक्ट स्क्वायर और number of possible triangle in the given range, ये मेरे से पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए मैंने ऐड किया, ठीक है। सम ऑफ ऑड फैक्टर्स, ये मेरे दोस्त से पूछा गया था, सेम डे सेम टाइम में एग्जाम चल रहा था, हमने बाद में डिस्कस किया तो ये पता चला, ठीक है। पैटर्न प्रिंटिंग भी आता है, बहुत ज़्यादा आता है, मतलब ये 90% केसेज में एक क्वेश्चन इसका जरूर मिल जाएगा पैटर्न प्रिंटिंग का, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सेकेंड राउंड पर्सनल इंटरव्यू जिसको हम कहते हैं, उस वो अगर आप ये चीज़ें कर लेते हो, पार्ट वन पार्ट टू कर लेते हो, ठीक है, कोडिंग राउंड और ये फर्स्ट राउंड अगर आप कर लेते हो, ठीक है, अगर आप इतना कर लेते हो तो आपका इसमें थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। और इसमें क्या होता है कि ये आपका डिपेंड करेगा कि आपका सीवी और प्रोफाइल जो है वो कैसा है। डिजिटल के लिए आपके पास आईओटी पे प्रोजेक्ट होने चाहिए, मशीन लर्निंग और cutting edge technologies would be given high priority, right. तो डिजिटल के लिए ऐसा नहीं है, मतलब ये तो चीज़ें मैंने मेंशन कर दी है, लेकिन अगर आपके पास कोई भी प्रोजेक्ट एक अच्छा है, चाहे स्प्रिंग बूट पे हो, चाहे वो पाइथन पे हो, चाहे नोड पे हो, चाहे किसी भी चीज़ पे हो, तो आपको कंसिडर अच्छे से किया जाएगा। ये बात ध्यान देने वाली बात है, सबसे बड़ी बात। और ये अगर है तो, तो बेस्ट है, मतलब आपके 99% चांस है कि आपके हो जाएंगे, ठीक है। उसमें भी 90% चांस है, अगर अच्छा आपने प्रोजेक्ट बनाना, प्रोजेक्ट को अच्छा से आप एक्सप्लेन कर दोगे तो आपके होने के चांसेस बहुत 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 ज़्यादा है, ठीक है। अब क्वेश्चन इसमें ऊप्स कॉन्सेप्ट पे पूछा जा सकता है और basic C C plus plus Java पे पूछा जा सकता है, तो काफ़ी ईजी ये राउंड होता है। मतलब अगर आपके पास प्रोजेक्ट है तो मतलब कुछ करने नहीं, प्रोजेक्ट में या उलझा के रख दोगे उसको, जो भी इंटरव्यूअर है तो वो प्रोजेक्ट में ही रह जाएगा। Deep discussions on your projects थोड़ा सा होगा, ये तो मैंने पहले ही बता दिया। एनालिटिक्स, एनालिटिक्स में आपसे क्या क्या बिग डेटा पे क्वेश्चन होगा, एसक्यूएल पे क्वेश्चन होगा, तो ये एसक्यूएल तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, एसक्यूएल की क्वेरीज वगैरह आपको आनी चाहिए, सबसे बड़ी बात। और बिग डेटा में आपको बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं आनी चाहिए, बिग डेटा में बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं पूछी जाती। अगर आप सिलेबस थोड़ा सा कवर अच्छे से कर लिए हो तो बिग डेटा क्या है, बिग डेटा को कैसे स्टोर किया जाता है और वी सी जो होते हैं वो सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, तो जनरल क्वेश्चन है ये, अगर आप नहीं पढ़ोगे तब भी काम चल जाएगा, ठीक है। और प्रोजेक्ट इंजीनियर ये जो साढ़े तीन लाख वाला होता है, इसमें ज़्यादा चीज़ें नहीं, रिज्यूमे प्लेज की रोल, इसमें आपका रिज्यूमे जो है अच्छा होना चाहिए और इसमें काफ़ी बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, मतलब जनरल रिज्यूमे भी सेलेक्ट हो जाता है। और C C plus plus S Q L पर थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। और कम्युनिकेशन स्किल, ये सारी चीज़ें अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो दोनों का हो गया, मतलब टर्बो जिसको हम डिजिटल कहते हैं उसमें थोड़ा सा ज़्यादा प्रोजेक्ट पे दबाव दिया जाता है, लेकिन ये जो पीएस होता है प्रोजेक्ट इंजीनियर, इसमें क्या होता है कि इसमें थोड़ा सा कम, इसमें डायरेक्टली आपको रेज्यूमे से क्वेश्चन किया जाता है, ठीक है। Third round would be HR round, ठीक है। It is going to be very general and more about your attitude and your communication skills. HR आपका क्या है, खेल खेल है। अगर आप, मैं जितना कॉन्फिडेंस से बात कर रहा हूँ अभी आपसे, अगर इतना भी कॉन्फिडेंस अगर आप बोल दो वहाँ पे, ठीक है, सारी चीज़ें, तो बस आपका मतलब हंड्रेड परसेंट चांस है, ठीक है। Communication skill, 3000 members attended first round and 450 were shortlisted for the second round and finally they recruited 139 students. तो ये मैं अपने साल का आंकड़ा बता रहा हूँ, ठीक है। ग्रेटर नोएडा से उस समय मेनली जब WIPRO आई थी तो 3000 मेंबर्स ने अटेंड किया था, ठीक, प्री प्लेसमेंट टॉक, ठीक है, जिसमें 3000 के 3000 उसमें बैठे, प्लेसमेंट में बैठे, ठीक है। और पहले राउंड में ही जो टेक्निकल, लॉजिकल और वर्बल जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें ही 450 बच्चे ही सिर्फ शॉर्ट लिस्ट हुए, वह देख सकते हो, मतलब वन अपन नाइन, ठीक है, वन अपन एट कह सकते हैं, वन अपन एट, ठीक है। तो इतना कम आपके पास चांसेज है, ठीक है, इतने कम लोग सेलेक्ट होते हैं, आप कह सकते हो मोस्टली ट्वेल्व थर्टीन परसेंट लोग सेलेक्ट हुए, ठीक है। और उसमें से सेकेंड राउंड के लिए मात्र एक सौ उनतालीस, मतलब उसका भी आप कह सकते हो कि पच्चीस परसेंट। अब समझ जाओ कितना कम लोग, अगर तीन हज़ार का एक सौ उनतालीस निकालोगे तो मुश्किल से दो चार परसेंट आएगा, ठीक है। और I am the lucky उसमें से, ठीक है। तो इस तरह से वन थर्टी नाइन में से भी यार लगभग हंड्रेड लोग भी नहीं गए थे टर्बो के लिए, ठीक है। तो टर्बो इज़ वेरी वास्ट, ठीक है, टर्बो थोड़ा सा है, और टर्बो का मुश्किल से चांस आप कह सकते हो कि तीन चार परसेंट है चांस, अगर सौ लोग दे रहे हैं तो दो तीन लोग उसमें टर्बो के लिए सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा पूरा पूरा टर्बो, और टर्बो सात लाख का होता है, ध्यान देने वाली बात है। तो प्रोजेक्ट जितना ज़्यादा हो सके करिए, और कोई भी डाउट है तो कमेंट में करिए, Telegram पे करिए, instagram पे मुझे हर जगह मैं आंसर करता हूँ। और अगर ज़्यादा कमेंट हो जाता है तो मैं पूरा पूरा वीडियो बना देता हूँ, और किसी से भी आप देख लो, कोई भी कमेंट जाके किसी वीडियो के नीचे पढ़ो, सबका रिप्लाई जरूर गया होगा। अगर रिप्लाई नहीं गया तो उसका वीडियो बन गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड डे, बाय बाय। और हाँ, प्लीज़ जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, मेरे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पे ये जो डॉक्यूमेंट है ना मैं वहाँ पे एज it is दे दूँगा, ठीक है। मैं इसको सेव कर लेता हूँ और तुरंत के तुरंत मैं वहाँ पे दे दूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड डे, बाय बाय।